नमस्कार दोस्तों, तो चलिए आज हम लोग चलते हैं मेरे फील्ड में और देखिएगा कि मैं किस तरह से PPR vaccination करता हूं। दोस्तों, ठंडी के माह जैसे ही आता है हम लोग जो है अपने फील्ड में PPR vaccination ज़रूर करते हैं, क्योंकि यह एक ऐसी बीमारी है जिससे जो हमारे किसान भाई होते हैं उन्हें बहुत ज़्यादा लॉस होता है। तो चलिए देखिए दोस्तों, हम लोग पहुंच गए हैं एक किसान के यहाँ। तो सबसे पहले मैं आप लोग को बतलाता हूँ कि PPR vaccine को तैयार कैसे किया जाता है। तो मैं अभी आपको एक सब कट नीडल जो है लगा हुआ है एक सीरिंज दिखाया, इसी में से जो है जो इसका मेन वैक्सीन है उसको डाइल्यूएंट जो होता है उसमें से दो से तीन एम एल डाइल्यूएंट निकाल लेंगे और इस वैक्सीन में जो है उसे पहले घोल देंगे और घोलने के पश्चात जो है अच्छे से उसको हिला देंगे और फिर उसको सिरिंज से खींच करके जो सौ एम एल का डाइल्यूएंट है उसमें फिर से डाल देंगे और वहीं से जो है हम लोग एक एक एम एल निकाल करके जो बकरियां होती हैं उनको लगाएंगे। इन सारी चीज़ों में एक चीज़ ध्यान देने वाली बात है दोस्तों कि जो ये वैक्सीन होता है उसको जब आप ऑफिस से या घर से जब लेके निकलते हैं तो उसे जो है कोल्ड चेन मेंटेन करके ज़रूर रखिएगा, क्योंकि इसका जो वैक्सीन होता है वह लाइव वैक्सीन होता है और अगर कोल्ड चेन मेंटेन नहीं करेंगे तो यह जो है वैक्सीन ख़राब हो जाएगा और आपके जानवरों में किसी तरह का प्रॉफिट नहीं देगा। तो इसके लिए कोल्ड चेन मेंटेन करना ज़रूरी है। तो देखिए, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, जो मेन वैक्सीन था उसको घोल करके जो डाइल्यूएंट था उसमें पूरी तरह से मिला दिए और उसको भी अच्छे तरह से हिला दिए ताकि जो है वैक्सीन जो है पूरी तरह से डाइल्यूएंट में अच्छे से घुल जाए और जो वैक्सीन है वह सभी जो बकरियां हैं जिन जो जनरली सौ ठो लगाएंगे उनमें जो इक्विवेलेंट जो है मात्रा में पहुंच पाए। तो दोस्तों अभी ये वैक्सीन तैयार हो गया। इसके पश्चात जो है एक एक एम एल निकाल करके जो है सभी बकरियां हैं उनमें लगाते चलेंगे। यह जो वैक्सीन होती है दोस्तों चार मंथ से ऊपर के जितने भी बकरी या फिर जो भेड़ होते हैं उनको हम लोग लगा सकते हैं। इसके लगाने में एक चीज़ की सावधानी रखनी है कि ये जो है सब क्यूटेनियस तरीके से लगाया जाता है, तो इसे आप जो है ये जो छोटी नीडल है सब कट नीडल है उसी की सहायता से लगाइएगा। अगर आपके पास नहीं है तो जो मोटी नीडल आती है अठारह नंबर की, उससे जो है आप काट करके घिस लीजिएगा और इस तरह से सब क्यूटेनियस नीडल का बना लीजिएगा और उसी से जो है वैक्सीनेशन कीजिएगा। नहीं तो क्या होगा, अगर आप जो है पतली नीडल या फिर लंबी नीडल से लगाएंगे तो कभी-कभी जो है यह वैक्सीन इंट्रामस्कुलर चली जाती है और उसके कारण से स्वेलिंग वगैरह हमको देखने को मिलता है। तो इन सारी चीज़ों से बचने के लिए आप जो है इसी तरह से सब कट नीडल की सहायता से ही वैक्सीनेशन कीजिएगा। दोस्तों यह वैक्सीन जो है हर बकरी पालक या भेड़ पालक को लगवाना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि पीपीआर एक ऐसी घातक बीमारी है जिसके कारण से जो है प्रत्येक वर्ष लाखों जो है बकरियां जो हैं डेथ कर जाती हैं और इससे जो हमारे बकरी पालक साथी हैं, उनको काफ़ी आर्थिक हानि होती है। दोस्तों, PPR vaccination के साथ ही साथ अन्य जो वैक्सीन है वो भी ज़रूर लगवाने चाहिए चाहिए, जिससे कि जो हमारे बकरी पालक या फिर जो भेड़ पालक किसान साथी हैं, उन्हें किसी भी तरह की ऐसी क्षति का सामना ना करना पड़े जो कि उनके व्यवसाय के लिए जो है हानिकारक हो। दोस्तों, अभी आप जो बकरी पालक देख रहे हैं, इनका नाम मनीराम सिदार है और ये जो है मेरे फील्ड में सबसे जागरूक बकरी पालकों में से एक हैं। ये मुझे हमेशा फ़ोन करते हैं और जानकारियाँ लेते रहते हैं कि कब वैक्सीनेशन करवाना है या फिर इनमें कब डिवार्मिंग करवानी है और प्रॉपर जो है हर बार जो है ये सही समय पर ये सारी चीज़ें करवाते ही रहते हैं, जिसके कारण से ही ये आज बीस से पच्चीस वर्षों तक जो है बकरी पालन व्यवसाय से जुड़ पाए हैं। दोस्तों, जागरूकता एक बहुत बड़ी चीज़ है। कई बार ऐसा मेरे को फील्ड में देखने को मिलता है कि कई ऐसे बकरी पालक भी हैं जो कि वैक्सीनेशन कराना ही नहीं चाहते हैं। उनको, उनका कहना होता है कि वैक्सीन लगाने से ग्रोथ अच्छा से नहीं होता है या फिर उनमें ज़्यादा परेशानियाँ आ जाती हैं, जबकि ऐसा कुछ नहीं है किसान साथियों। जो वैक्सीन होता है वह जो जानवर होता है उसके बचाव के लिए ही होता है, कभी भी उस पर जो है हार्मफुल इफ़ेक्ट नहीं करता है। कभी-कभी जो 0.1% चांसेस है कि कोई प्रेग्नेंट जो जो भेड़ है या फिर बकरी है वो ज़रूर एबॉर्ट कर जाती है, लेकिन ऐसा कभी नहीं होता कि जो ये परसेंटेज है वो कभी 20% 30% जो आपके जानवरों को हानि पहुंचाए। इसलिए वैक्सीनेशन ज़रूरी है। दोस्तों, वैक्सीनेशन से पहले एक चीज़ का और ज़रूर ध्यान रखिएगा कि इनमें डिवार्मिंग भी ज़रूर करवा लीजिएगा। यदि आप अपने भेड़ बकरियों में वैक्सीनेशन के पाँच से सात दिन पहले डिवार्मिंग करवा लेंगे तो वैक्सीन का जो असर होता है वह काफ़ी अच्छा होता है। मैंने जो है इन बकरियों में आज से सात दिन पहले ही आइवरमेक्टिन के द्वारा जो है इनका डिवार्मिंग किया था और उसके बाद ही इनमें वैक्सीनेशन कर रहा हूँ। तो यदि आप जो है आइवरमेक्टिन आपके पास अवेलेबल नहीं है तब की स्थिति में अल्बेंडाजोल, फेनबेंजा, फेनबेंडाजोल या फिर आइवरमेक्टिन का जो सस्पेंशन आता है उनकी सहायता से भी डिवार्मिंग कर सकते हैं। दोस्तों, इन सारी चीज़ों के अलावा और भी कई छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिस पे हर बकरी पालक किसान साथी को ज़रूर ध्यान देना चाहिए। जैसे कि अभी नवंबर का महीना चालू हो गया है और जो घास होते हैं उन पे जो सुबह-सुबह ओस की बूंदें पड़ती हैं वो बकरियों के लिए काफ़ी हानिकारक होती हैं। और किसान साथी यदि जल्दी जो है अपने बकरियों को चरने के लिए लेके जाएंगे और ऐसे घास जिस पे ओस की बूंदें हैं उसको खाएंगे तो निश्चित तौर पर उसमें मुँहा और जो छाले होते हैं वे उन बकरियों में होंगे। तो आप जो है अपने बकरियों को कम से कम सुबह नौ के बाद ही, नौ बजे के बाद ही जो है चरने के लिए, चराने के लिए लेके जाइए, ताकि उनमें जो है इस तरह के छाले और मुहा मुहा जो होता है उनसे उनको बचाया जा सके।
अंत में दोस्तों एक छोटी पर अति महत्वपूर्ण जानकारी बतला करके इस वीडियो को अंत करूंगा, जो कि यह है कि जब भी आप अपने भेड़ बकरियों को खास करके ठंडी के महीने में सुबह बाड़े से निकाल कर चराने के लिए लेके जाते हैं तो सबसे पहले घर में ही नलकूप या फिर बोरवेल से निकला पानी ज़रूर पिला के लेके जाएं, जिससे कि वो बाहर के जो पानी है उसको कम से कम पिए और उससे जो होने वाला इन्फेक्शन है उससे वो दूर रह सके। तो दोस्तों यह PPR vaccination और उससे संबंधित कुछ जानकारियाँ थी जो कि मैं आप लोगों के साथ साझा किया। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलेंगे ऐसे ही किसी दूसरे और अति महत्वपूर्ण जानकारी के साथ किसी दूसरे वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।